TV show Kaulavadhu 2006-07 fame Diljeet Kaur अपने हालिया interview को लेकर सुर्खियों हैं। इस interview में उन्होंने फिर से शादी करने की इच्छा जाहिर की है, लेकिन चौंकाने वाली बात यह है कि इस बार वो किसी तलाकशुदा शख्स के शादी करना चाहती हैं। बता दें, दलजीत ने एक्टर शालीन भनोट से शादी 2009 में शादी की थी और 2015 में दोनों का तलाक हो गया। कपल का एक बेटा Jordan है जो दलजीत के साथ रहता है। दलजीत ने अपने interview में बताया, मैं अकेलापन महसूस करती हैं, चाहती हूँ कोई ऐसे हो जिससे मैं बेटे Jordan की बातें शेयर करूँ। कई ऐसे इमोशन होते हैं जिन्हें आप लाइफ पार्टनर के साथ ही शेयर कर सकते हैं। मैं उस बातचीत को मिस कर रही हूँ। कोई ऐसे शख्स जो मेरी और मेरी बच्चे की बातें सुने। मुझे अकेले रहते काफ़ी वक्त हो गया है, अब मुझे खालीपन महसूस होता है। मैं किसी ऐसे शख्स को लाइफ में चाहती हूँ जो मेरी तरह ही लड़की की तलाश में हो। इन दिनों मैं अपनी लाइफ की समझने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन मैंने प्यार के दरवाजे बंद नहीं किए हैं। बस फर्क यही है कि मैं अब किसी यंग को डेट नहीं करना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ किसी तलाकशुदा से मिलूँ, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि किसी सिंगल लड़के पर मेरी तलाश खत्म होगी। मेरी चॉइस अब divorcee इसलिए है क्योंकि वो शख्स भी उस दौर से गुजरा होगा जो मैंने तलाक के बाद फेस किया है। मैंने जो सहन किया उसके बाद मैं अब आगे लाइफ में रिलेशनशिप को लेकर काफ़ी मैच्योरिटी से डिसीजन लेना चाहती हूँ। बेशक वो शख्स जब मेरे पास आएगा तो जाहिर सी बात है मुझे भी जज करेगा। ऐसे में ये बात भी मेरे लिए मायने रखेगी कि उसे मैं पसंद आऊंगी भी या नहीं। साथ ही ज़रूरी नहीं कि मुझे दूसरी बार भी लाइफ पार्टनर मिल ही जाए। रही बात शालीन की, तो उनके लिए मेरे दिल में कोई बुराई नहीं है, ना ही मैं चाहती हूँ कि कोई मुझे बेचारी कहे।